नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, जो काम मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में, वह काम आपको अपने चांदनी के पौधे पर, चाहे फिर वह सिंगल चांदनी का प्लांट हो या डबल चांदनी का प्लांट हो, आपने अपने चांदनी के प्लांट पर ज़रूर करना है। यदि आपने फरवरी महीने में नहीं किया है तो मार्च महीने में तो आप ज़रूर कर लें, तभी आप जो हैं स्प्रिंग, समर और जो है रेनी ऑटम सीजन में अपने चांदनी के प्लांट से अच्छे से फ्लावरिंग ले पाएंगे। होता क्या है दोस्तों, विंटर सीजन के दौरान जो है ये प्लांट डोरमेंट हो जाता है। ऐसे में प्लांट अपनी ग्रोथ रोक देता है। बड्स तो रहते हैं लेकिन वह ब्लूम नहीं हो पाते हैं सही से। तो दोस्तों, सबसे पहला काम आपको करना है इस प्लांट को गमले में से बाहर निकालने का। अगर आपको प्लांट जो है पोट में लगाए हुए छः महीने या फिर पाँच महीने या फिर साढ़े चार महीने के लगभग समय हो चुका है, प्लांट बड़ा है, तो आपने ये काम ज़रूर करना है अपने चांदनी के प्लांट पर, फिर चाहे वह आपका सिंगल चांदनी का प्लांट हो या डबल चांदनी का प्लांट हो। आपने जो है प्लांट को गमले में से बाहर निकाल लेना है। गमले में से बाहर निकालने का जो तरीका है बहुत ही आसान है। आपको पहले जो है ऊपर की मिट्टी साइड साइड से इस तरह से हटा देनी है। उसके बाद आप जो हैं, जैसे मैं कर रहा हूँ इसी तरह से आपने जो है बड़ी ही आसानी से प्लांट को पॉट में से खींचकर बाहर निकाल लेना है। प्लांट ईजिली जो है बाहर निकल आता है इस तरह से। तो आप दोस्तों देख सकते हैं कितनी अधिक जो है रूट बन चुकी हैं। अब न्यू रूट ग्रोथ के लिए स्पेस नहीं है, मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स की भी कमी है। तो दोस्तों हमें सबसे पहला काम करना है इसकी रूट्स की प्रूनिंग का, जो कि फरवरी मार्च मंथ में करना बहुत ज़रूरी है। तभी हम जो है समर सीजन में, रेनी सीजन में, ऑटम सीजन में जो है इस प्लांट से भर भर कर फूल ले पाएंगे। अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो क्या होगा, प्लांट की न्यू रूट ग्रोथ नहीं हो पाएगी और जो है प्लांट की न्यू रूट ग्रोथ नहीं होगी तो प्लांट को न्यूट्रिएंट्स जो है इंटैक करने में प्रॉब्लम आएगी और मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी, या फिर हम कितना भी न्यूट्रिएंट्स जो है अवेलेबल करवाएं मिट्टी में प्लांट नहीं ले पाएगा। तो ये काम आपको जो है रूट प्रूनिंग का फरवरी मार्च महीने में ज़रूर कर लेना है। लेकिन दोस्तों हम ये काम फरवरी मार्च महीने के बाद भी कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए फरवरी में नहीं कर पाए, मार्च में नहीं कर पाए, तो हम अप्रैल मई जून में भी कर सकते हैं। बट तब दिक्कत ये आती है कि प्लांट जो है स्ट्रेस में आ जाता है, अपने पत्ते गिरा देता है ये सब काम करने के बाद। लेकिन पत्ते गिरा देने के बावजूद भी प्लांट फिर से न्यू ग्रोथ करेगा, लेकिन उसमें समय ज़्यादा लगेगा। लेकिन वहीं हम ये स्प्रिंग सीजन में फरवरी मार्च महीने में काम करते हैं तो प्लांट स्ट्रेस में भी नहीं आता और प्लांट न्यू ग्रोथ बहुत जल्दी से करता है और रूट ग्रोथ भी बहुत जल्दी से करता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों मिट्टी की। तो मिट्टी में मैंने जो लिया है इसमें जो है चालीस परसेंट गार्डन सॉइल है, चालीस परसेंट गोबर की खाद है, दस परसेंट कोकोपीट है, दस परसेंट सैंड है। मैंने ये जो है मिट्टी ली है इसको लगाने के लिए। अब दोस्तों जो मिट्टी हमने तैयार की है ये एकदम नई मिट्टी है, फ्रेश मिट्टी है, पोषक तत्वों से भरपूर मिट्टी है, तो प्लांट को जो है तत्काल न्यूट्रिएंट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। वहीं अगर जो प्लांट पुरानी मिट्टी में लगा रहता तो ऐसे में जो है न्यूट्रिएंट्स की भी कमी रहती और प्लांट जो है न्यूट्रिएंट्स को ले भी नहीं पाता अपनी पुरानी रूट्स के थ्रू।
तो ये काम आपने रूट प्रूनिंग का ज़रूर करना है। इसके अलावा दोस्तों, हमारा जो चांदनी का प्लांट है, एसिडिक सॉइल लविंग प्लांट है। इसको एसिडिक सॉइल चाहिए होती है जिसका पीएच लेवल साढ़े छः या फिर साढ़े पाँच के बीच में होना चाहिए। तो सॉइल एसिडिक बने उसके लिए हम यहाँ पर एलम पाउडर का यूज कर रहे हैं। आपने फिटकरी को जो है बारीक पीस लेना और इस तरह से किनारे किनारे पर जो है दो ग्राम के लगभग जो है फिटकरी को डाल देना है। इससे सॉइल जो है एसिडिक बनेगी और प्लांट एसिडिक सॉइल में जो है रूट्स के थ्रू काफ़ी तेज़ी से न्यूट्रिएंट्स को इंटैक्ट करेगा और प्लांट जो है अच्छे से फ्लावरिंग करेगा और बढ़ेगा। तो यहाँ पर हमने दोस्तों रूट प्रूनिंग करी है और जो है फ्रेश मिट्टी तैयार करके फिर से प्लांट को लगाया है और सॉइल को एसिडिक बनाने के लिए फिटकरी का यूज किया है। अब हम यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और यूज कर रहे हैं, ये है दोस्तों ह्यूमिक एसिड। आपको एक एम एल के लगभग ह्यूमिक एसिड लेना है और जो है जितना पानी आप यूज करने वाले हैं वाटरिंग के लिए उतने पानी में आपने इसे मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे प्लांट में डाल देना है। अब मान लीजिए आपने फरवरी मार्च में ये काम किया है तो आप फुल डे की सनलाइट में पोट को रखें। अगर आपने जो है अप्रैल महीने में मई जून की तेज़ गर्मी में किया है तो शेडेड प्लेस पर ही रखें। जब आपको लगे कि प्लांट अब स्ट्रेस में नहीं है, प्लांट की ग्रोथ होने लगी है, तब आप पार्शियल सन में रख दें समर सीजन के दौरान। इसके अलावा दोस्तों मान लीजिए आपके यहाँ पर टेम्परेचर जो है चालीस से ऊपर का रहता है तो आपने इसे ग्रीन नेट के नीचे ही रखना है, फिर पार्शियल सन में रखना है। दोस्तों इस प्लांट को रिपोर्ट किए हुए सत्रह दिन का समय कंप्लीट हो चुका है और अभी आप देख सकते हैं इस प्लांट की जो न्यू फ्रेश ग्रोथ हो रही है कितनी ज़बरदस्त हो रही है। हमने इसकी स्टेम प्रूनिंग नहीं की थी, लेकिन आपका प्लांट अगर आपको लगता है कि इसकी स्टेम प्रूनिंग करना चाहिए तो आप स्टेम प्रूनिंग भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी जो फ्रेश न्यू लीफ की ग्रोथ हो रही है एकदम मस्त चमकदार जो इसकी नई पत्तियां निकल कर आ रही हैं। कुछ दिनों के बाद ये पत्तियां जो हैं डार्क ग्रीन हो जाएंगी। अभी दो जो हैं दोस्तों ये कोमल पत्तियां हैं और साथ में आप देख सकते हैं इनमें जो फ्लावर बड्स भी जो है भर भर कर आ रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही। अगर वीडियो हेल्पफुल रही और आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करिएगा, मैं जितनी जल्दी होगा रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching, happy gardening.